दोस्तों, आपके पास अगर कोई ऐसा laptop है जो कि बहुत स्लो है और उसके अंदर हार्ड डिस्क लगा हुआ है तो आपको उसको फास्ट करने के लिए क्या करना होगा? उसको फास्ट करने के लिए आपको एक ही चीज़ करना होगा, उसका जो हार्ड डिस्क है उसको आपको निकाल देना है। उसके अंदर आपको एक साटा या फिर N V M E S S D लगा लेना चाहिए, तो आपका जो कंप्यूटर का स्पीड है, आपका जो laptop का स्पीड है वो बहुत गुना फास्ट हो जाएगा और आप अपनी laptop से बोर नहीं होंगे और उसके साथ साथ आप अपनी laptop के फिर से काम में ले पाएंगे। तो आज इस वीडियो में मेरे पास है Lenovo IdeaPad S145 जिसके अंदर हार्ड डिस्क लगा हुआ है और ये बूटअप होने में बहुत ज़्यादा टाइम लेता है, एक मिनट के ऊपर टाइम लेता है इसको स्टार्ट होने में। तो Lenovo Ideapad S145 में आपको NVMe का स्लॉट देखने को मिल जाता है, बट उसमें इंस्टॉल देखने को नहीं मिलता है। तो आज इस वीडियो में मैं Lenovo Ideapad S145 में NVMe का जो स्लॉट देखने को मिलता है उसमें एक NVMe install करेंगे और इसका जो स्पीड है इसको डबल करेंगे, ट्रिपल करेंगे। तो Lenovo Ideapad S145 या फिर आपके पास कोई भी laptop हो उसके अंदर आप कैसे NVMe को इंस्टॉल करेंगे और उसके बाद कैसे आप उसमें विंडोज़ इंस्टॉल करेंगे, उसको एक्टिवेट करेंगे, सभी चीज़ों के बारे में स्टेप बाय स्टेप मैं इस वीडियो में आपसे बात करूंगा। तो मेरा नाम है इमरान, आप देख रहे हैं inyle tech। तो आइए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप देख लीजिए कि Lenovo Ideapad S145 में अभी हार्ड डिस्क लगा हुआ है, इसमें बूट अप होने में कितना टाइम लगता है वो आप देख लीजिए। करीब आपको 50 सेकंड तक टाइम लगता है इसको बूट होने में, हार्ड डिस्क लगा हुआ है इसमें। 2023 की बात करें तो ये काफ़ी लंबा है, इतना बूट अप टाइम हम लोग सहन नहीं कर सकते। तो इसमें तो SSD लगाना ही पड़ेगा, इसको स्पीड अप करना ही पड़ेगा। तो इसमें जो SSD मैं यूज़ करूँगा वो Adata XPG का SX6000 Pro है और 256 GB का SSD मैं यूज़ करूँगा। और ये जो SSD है 3D NAND storage के साथ आता है, तो इसका जो performance है वो अच्छा होगा। तो अब हम लोग को ये जो Ideapad S145 है इसको बैक से ओपन कर लेना है। तो इसका पीछे आपको 10 स्क्रूज देखने को मिलता है, तो 10 स्क्रूज को आपको खोल लेना है। और खोल लेने के बाद इसका जो बैक है, बैक को आपको कोई भी क्रेडिट कार्ड लेके इसको ओपन करना है। थोड़ा सा टाइट रहता है, आपको इसको ओपन करना है धीरे से। क्रेडिट कार्ड लेके आप अगर यूज़ करेंगे तो आपके laptop में कोई दाग नहीं होगा। तो आपको इसको केयरफुली ओपन करना है और ये क्लिप लगा हुआ होता है तो इसको थोड़ा सा केयरफुली आपको ओपन करना होगा। तो आप देख सकते हैं कि मैंने इसको ओपन कर लिया है। तो अभी इसमें हार्ड डिस्क लगा हुआ है और NVMe का स्लॉट ये है और हम लोग NVMe को यहाँ पे लगाएंगे। उसके बाद इसका जो हार्ड डिस्क है, हार्ड डिस्क को हम लोग खोल लेंगे। खोल लेने के बाद NVMe लगाएंगे, क्योंकि हार्ड डिस्क के अंदर इसका सी ड्राइव था, विंडोज़ इंस्टॉल था। इसमें NVMe में विंडोज़ इंस्टॉल करेंगे, सी ड्राइव को NVMe कर देंगे। तो उसके लिए हार्ड डिस्क को खोल लेना ज़रूरी है। और हार्ड डिस्क में जो भी सी ड्राइव का डेटा था, विंडोज़ था, उसको हम लोग डिलीट कर देंगे। डिलीट कर देने के बाद एज ए स्टोरेज डिवाइस इस हार्ड डिस्क को ही यूज़ करेंगे। इसमें 1 TB hard disk है। तो जितना स्क्रूज है वो हम लोग निकाल लिए हैं। अब हार्ड डिस्क को निकाल लेते हैं और निकाल लेने के बाद हमारा जो NVMe SSD है उसको हम लोग लगा देंगे। और इसमें NVMe का जो स्क्रू है, स्क्रू वहाँ पे दिया हुआ नहीं है, तो बैक से हम लोग का जो बैक कवर लगा हुआ था उसमें से ही एक स्क्रू लेके यहाँ पे लगा देंगे। वही स्क्रू इसमें लग जाता है, तो ऐसे लगा देंगे।
तो अब हमारा NVMe इंस्टॉल हो चुका है, तो अब इसमें विंडोज़ डालने की बारी है। तो विंडोज़ कैसे डाउनलोड करते हैं वो थोड़ा सा आप देख लीजिए। तो ये जो Lenovo IdeaPad S145 है इसके अंदर विंडोज़ 10 डाला हुआ था और इसमें प्री एक्टिवेटेड डाला हुआ था और इसमें जो विंडोज़ का एक्टिवेशन की है वो मदरबोर्ड में एम्बेडेड है। तो इसमें अगर विंडोज़ 10 इंस्टॉल कर देंगे तो वो जो एक्टिवेशन की है वो मदरबोर्ड से फिर से इसमें एक्टिवेट हो जाएगा। तो इसीलिए विंडोज़ 11 नहीं विंडोज़ 10 को कैसे डाउनलोड करते हैं वो आप देख लीजिए।
तो सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है और यहाँ पे डाउनलोड विंडोज़ 10 लिख के सर्च करना है और आपको माइक्रोसॉफ्ट का वेबसाइट के अंदर जाना है और उसके बाद आपको यहाँ पे जो विंडोज़ 10 का मीडिया क्रिएशन टूल है उसको डाउनलोड करना है। तो यहाँ पे डाउनलोड टूल नाउ इस पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे विंडोज़ मीडिया क्रिएशन टूल जो है वो डाउनलोड होना चालू हो जाएगा और डाउनलोड हो जाएगा। तो इसको आपको ओपन करना है, येस करना है और फिलहाल आप इसको क्लोज़ कर सकते हैं। और getting a few things ready मतलब आपका जो विंडोज़ मीडिया क्रिएशन टूल है ये आपका विंडोज़ का जो आईएसओ फाइल है, विंडोज़ 10 का आईएसओ फाइल है उसको ऑप्टिमाइज कर रहा है और आपका जो आईएसओ फाइल है उसको डाउनलोड करने के लिए प्रिपेयर कर रहा है। तो उसके बाद आपको licence and terms and condition देखने को मिलता है, तो आपको यहाँ पे एक्सेप्ट करना है और फिर से थोड़ा सा वेट करना है आपको। और उसके बाद आपको दो ऑप्शन देखने को मिलता है, अपग्रेड दिस पीसी नाउ और create installation media, USB drive, DVD, ISO file. तो हम लोग को ये सेकंड ऑप्शन चूज़ करना है, हम लोग को आईएसओ फाइल डाउनलोड करना है इसलिए सेकंड ऑप्शन चूज़ करना है और उसके बाद नेक्स्ट करना है। और उसके बाद आपको ये पेज में कोई भी छेड़खानी करना नहीं है, आप अगर करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पे लैंग्वेज देखने को मिलता है, विंडोज़ 10 देखने को मिलता है और 64 बिट आपको डाउनलोड करना है कि 32 बिट आपको डाउनलोड करना है या फिर बोथ डाउनलोड करना है, वो आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। और ये सारा ऑप्शन को इनेबल करने के लिए आपको use the recommended option for this PC इसको आपको ऑफ करना है और उसके बाद आपको वर्जन चूज करना है और उसके बाद नेक्स्ट करना है। और उसके बाद यूएसबी फ्लैश ड्राइव में करना है कि आईएसओ फाइल डाउनलोड करना है, वो आपको चूज़ करने का ऑप्शन देखने को मिलता है। तो आपको आईएसओ फाइल करना है और उसके बाद नेक्स्ट करना है। और नेक्स्ट करने के बाद ये लोकेशन पूछेगा तो मैं डाउनलोड के ऊपर मैं चूज़ कर दूंगा और सेव कर दूंगा। और उसके बाद आपका जो विंडोज़ मीडिया क्रिएशन टूल है वो आपका विंडोज़ 10 का जो आईएसओ फाइल है उसको डाउनलोड करना चालू कर देगा। और उसके बाद आपको बूटेबल पेन ड्राइव बनाने के लिए रूफूज़ नाम का एक सॉफ्टवेयर है उसको डाउनलोड करना है। तो आपको यहाँ पे रूफूज़ डाउनलोड लिख के सर्च करना है और सर्च करने के बाद आपको पहला वेबसाइट के अंदर जाना है और यहाँ पे आपको रूफूज़ देखने को मिल जाएगा, रूफूज़ four point two dot E X C, इसको आपको डाउनलोड करना है। तो ये आपका डाउनलोड हो जाएगा। और उसके बाद आपको बूटेबल पेन ड्राइव बनाने के लिए रूफूज़ को ओपन करना है।
येस करना है। और उसके बाद आपको पेन ड्राइव सिलेक्ट कर लेना है, पेन ड्राइव लगा के। और उसके बाद डिस्क इमेज आईएसओ ये चूज़ करना है और उसके बाद सिलेक्ट करना है। आपका विंडोज़ 10 का जो आईएसओ फाइल है उसको सिलेक्ट करना है। और उसके बाद आपको पार्टीशन स्कीम जीपीटी में रखना है और उसके बाद कोई भी चेंजेस नहीं करना है और उसके बाद स्टार्ट करना है। और उसके बाद नीचे वाला ये दो ऑप्शन को आपको टिक करके रखना है और ओके करना है। और उसके बाद आपको ओके करना है और फिर से ओके करना है। और उसके बाद आपका जो डिलीटिंग पार्टीशन है डिलीटिंग पार्टीशन करके डिलीट हो जाएगा। और उसके बाद आपका जो पेन ड्राइव है वो एक बूटेबल पेन ड्राइव बन जाएगा और उस पेन ड्राइव से आप अपना laptop में विंडोज़ को इंस्टॉल कर सकते हैं।
तो आपको अपना laptop में पेन ड्राइव को लगा लेना है जिसमें आप विंडोज़ को कॉपी किए हैं रूफूस का इस्तेमाल करके। तो उसके बाद आपको पावर बटन प्रेस करना है और F2 बटन प्रेस करना है। तो उसके बाद आप एरो की का इस्तेमाल करके बूट मेन्यू के अंदर चलेंगे। तो यहाँ पे बूट मोड को आपका अगर लीएसी सपोर्ट में है तो उसको आपको UEFI करना है और उसके बाद आपको सेव एंड एग्जिट करना है और उसके बाद आपको F12 प्रेस करना है। तो F12 को प्रेस करेंगे तो आपका जो बूट ऑप्शन है बूट ऑप्शन पेन ड्राइव से आ जाएगा और उसके बाद आपको एंटर करना है। और ये थोड़ा सा टाइम लेगा आपका जो विंडोज़ मीडिया फाइल है, विंडोज़ मीडिया का आईएसओ फाइल है उसको लोड होने में। तो उसके बाद आपका जो विंडोज़ सेटअप है सेटअप आ जाएगा। तो सबसे पहले आपको नेक्स्ट कर देना है और उसके बाद आपको इंस्टॉल कर लेना है। और उसके बाद आपका जो विंडोज़ का टर्म्स एंड कंडीशन है विंडोज़ सेटअप का वो आ जाएगा और इसको आपको आई एक्सेप्ट लाइसेंस टर्म्स इसको करना है और उसके बाद आपको नेक्स्ट करना है। और यहाँ पे कस्टम के ऊपर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपका जो SSD है वो प्राइमरी ड्राइव जो आप SSD लगाए हैं उसको आपको चूज़ करना है और उसके बाद आपको नेक्स्ट करना है। और उसके बाद आपका जो विंडोज़ इंस्टॉलेशन का प्रोसेस है वो चालू हो जाएगा। थोड़ा टाइम लगता है, पाँच से सात मिनट लगता है विंडोज़ इंस्टॉल होने में। तो आप वेट कीजिए, वेट करने के बाद आपका जो विंडोज़ है विंडोज़ इंस्टॉल हो जाएगा। तो विंडोज़ हमारा इंस्टॉल हो चुका है। तो अब ये laptop रिस्टार्ट हो रहा है। ये जब रिस्टार्ट होगा तो आप जो पेन ड्राइव इसमें लगाए थे उसको आपको खोल लेना है। तो उसके बाद ये जो SSD लगाए थे इसमें से ये रिस्टार्ट हो जाएगा। और उसके बाद विंडोज़ का जो भी सेटअप है आप सेटअप कर लीजिए। सेटअप कर लेने के बाद आपका जो laptop है वो रनिंग कंडीशन में आ जाएगा। तो विंडोज़ इंस्टॉल होने के बाद सबसे पहले आपको देख लेना है कि विंडोज़ आपका एक्टिवेट हुआ है कि नहीं हुआ है। आपका अगर प्री एक्टिवेटेड विंडोज़ था तो ये एक्टिवेट हो जाएगा, क्योंकि मदरबोर्ड के अंदर ही इसका जो की है वो एम्बेडेड रहता है। तो माई कंप्यूटर के अंदर जाके आप प्रॉपर्टीज़ के अंदर चेक करेंगे तो आपको विंडोज़ एक्टिवेटेड नहीं देखने को मिलेगा, क्योंकि आपको इसको नेट से कनेक्ट करना है। नेट से कनेक्ट जब भी आप कर देंगे तो उसके तुरंत ही आपका जो विंडोज़ है वो एक्टिवेट हो जाएगा। तब देख सकते हैं कि नेट से कनेक्ट होने के बाद ही यहाँ पे जो विंडोज़ है वो एक्टिवेट हो चुका है। तो इस तरह से आप भी अगर ऐसे करेंगे तो आपका जो विंडोज़ है वो भी एक्टिवेट हो जाएगा।
तो Lenovo IdeaPad S145 में NVMe SSD लगाने के बाद आप देख सकते हैं कि इसका जो बूटअप टाइम है कितना फास्ट हो गया है। करीब पाँच से सात सेकंड के अंदर ये laptop बूटअप हो जा रहा है। कहाँ इसका बूटअप टाइम 40 सेकंड 50 सेकंड था और कहाँ इसका बूटअप टाइम हो गया है पाँच से सात सेकंड। तो NVMe SSD लगाने के बाद इस laptop का जो बूटअप टाइम और performance है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो गया है। तो आपके पास भी अगर कोई laptop है जिसके अंदर हार्ड डिस्क लगा हुआ है तो उसमें आप NVMe SSD लगा लीजिए। और इसमें से हम लोग जो हार्ड डिस्क निकाले थे इस हार्ड डिस्क को एज ए स्टोरेज डिवाइस इसके अंदर यूज़ कर रहे हैं। इसमें सी ड्राइव हमारा NVMe SSD है और बाकी जो ड्राइव सब देख रहे हैं वो हमारा जो पुराना हार्ड डिस्क इसके अंदर लगा हुआ था उसको ही एज ए स्टोरेज डिवाइस हम लोग यूज़ कर रहे हैं।
तो इस तरह से आप Lenovo IdeaPad S145 में NVMe SSD को इंस्टॉल कर सकते हैं और इसका जो स्पीड है इसको डबल ट्रिपल कर सकते हैं और आपको कोई भी डेटा लॉस नहीं होता है। आप जेन्युइन विंडोज़ आप इंस्टॉल करेंगे तो आपको एक्टिवेशन की इसके अंदर ही देखने को मिल जाता है मदरबोर्ड के अंदर, तो आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरह से आप आपके पास जो भी laptop हो उसके अंदर NVMe SSD को इंस्टॉल कर सकते हैं और उसका जो स्पीड है उसको डबल ट्रिपल कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तो तब तक के लिए बाय बाय।